नमस्कार श्रोताओं, आप सुन रहे हैं रेडियो कुमावानी। मैं हूं आप लोगों के रेडियो दोस्त कविता बिष्ट। श्रोताओं, जैसा कि आप जानते हैं, मानव शरीर कई तरह की जीवित कोशिकाओं, ऊतकों और अंगों से मिलकर बना होता है। मानव शरीर में अगर ऊतक, कोशिकाएं, अंग ना हो तो हमारा शरीर केवल ढांचा है। हमारा शरीर सही तरीके से कार्य तभी करता है जब हमारे शरीर में अंग ठीक प्रकार से कार्य करे, ऊतकों का निरंतर निर्माण होता रहे, कोशिकाएं अपना कार्य करते रहें। इन्हीं अंगों के प्रति यानी कि मानव शरीर के अंगों के प्रति लोगों को जागरूक करने हेतु कई दिवस निर्धारित किए गए हैं। इन्हीं में से एक दिवस है किडनी दिवस, जिसे गुर्दा दिवस भी कहते हैं। क्योंकि आज श्रोताओं विश्व गुर्दा दिवस है, इसी को लेकर आज हम आपसे चर्चा करने जा रहे हैं। अगर हम इसका इतिहास देखें तो इस दिन को मनाने की शुरुआत इंटरनेशनल सोसाइटी ऑफ नेफ्रोलॉजी और international federation of kidney foundation द्वारा की गई थी। विश्व किडनी दिवस पहली बार 2006 में मनाया गया था। इस दिवस को मनाने के पीछे एक मुख्य उद्देश्य यह है, आज भारत में और विश्व में प्रत्येक वर्ष 850 मिलियन लोग किडनी की खराबी के कारण मर जाते हैं। हम जानते हैं मानव शरीर में दो किडनियां होती हैं, लेकिन हम यह जानकर लापरवाही भी करते हैं कि अरे भाई हमारे शरीर में तो दो किडनियां हैं, एक खराब भी हो गई तो क्या नुकसान है। लेकिन अगर हमारे शरीर की किडनी खराब हो जाए तो शायद हमारे शरीर से विषाक्त पदार्थ बाहर नहीं निकल पाएंगे, क्योंकि शरीर में किडनी की भूमिका ही कुछ ऐसी होती है कि यह शरीर के सभी विषाक्त पदार्थों को शरीर से बाहर निकालता है। श्रोताओं, इसीलिए आज के दिन कि हम भी किडनी के प्रति थोड़ा सा जागरूक रहें, इसके देखभाल बेहतर तरीके से करें ताकि हमारी आयु भी स्वस्थ और दीर्घ हो। इसके लिए मैं आपको लिए चलूंगी आज हमारे खास मेहमान के साथ। तो आइए चलते हैं इस बातचीत की तरफ और जानते हैं क्या है आखिर किडनी दिवस और कैसे हम रखें अपनी किडनी का बेहतर तरीके से ध्यान। नमस्कार सर, स्वागत करते हैं आपका आज रेडियो कुमावानी पर। जैसा कि आज विश्व किडनी दिवस है, इसी को लेकर हम बातचीत करेंगे। बातचीत आगे बढ़े उससे पहले एक छोटा सा परिचय जान लेते हैं।
मैं डॉक्टर विपिन कुमार, मैं यहाँ पे आरोही ऑर्गेनाइजेशन के अंदर आ, जो हिल्स एरिया है इनके मरीजों को देखता हूँ और इस समय एक सरका खेत में एक कैंप में आया हुआ हूँ जो कि हमारी एक महीने में विजिट होती है इस एरिया के अंदर।
जी आ, सर, आज हम आपसे आ, मिलने पहुंचे हैं किडनी दिवस के बारे में जानने के लिए। तो सबसे पहले तो मैं ये जानना चाहूंगी कि किडनी दिवस क्यों मनाया जाता है और इसके पीछे क्या उद्देश्य है इस दिवस को मनाने का।
किडनी दिवस हम इसलिए मनाते हैं कि एक हम अवेयरनेस पैदा करें लोगों के अंदर कि वो ये जाने कि किडनी क्या है, किडनी के फ-, क्या फंक्शंस हैं, क्या उसकी हमारे शरीर में इम्पोर्टेंस है और कैसे हम उसका रखरखाव अच्छे से कर सकते हैं कि जिससे कि हम किडनी के होने वाली बीमारियों से बच सकते हैं।
यानी कि श्रोताओं, किडनी दिवस का उद्देश्य जागरूकता फैलाना है, किडनी हमारे लिए क्यों महत्वपूर्ण है और किडनी से जुड़ी हुई समस्याओं के बारे में। तो अब बात अगर हम कह रहे हैं महत्वता की, तो सवाल भी उसी से जुड़ा हुआ पूछ लेती हूँ किडनी जिसे हम गुर्दे भी कहते हैं, शरीर में इसका महत्व कितना होता है?
किडनी हमारे शरीर में सभी लोग जानते हैं कि दो किडनी होती हैं। इनका मुख्य रूप से दो कार्य हैं। एक तो हमारे खून को साफ करना, जो हमारे खून में, हमारे शरीर में एक्टिविटी होती है उसके अंदर जो केमिकल्स पैदा होते हैं उनको साफ करना, और दूसरा एक केमिकल को बनाना जो कि रेनिन नाम का केमिकल है, जो कि हमारे ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है। और यही जो सबसे आवश्यक फंक्शन जो है किडनी का, ब्लड को फिल्टर करना है।
जी।
और और वो हमारा फिल्टर करने के बाद यूरिन में उसको निकाल देना और जो जरूरी तत्व हैं उनको वापस ब्लड में रख लेना।
यानी कि किडनी हमारे शरीर में श्रोताओं फिल्टर का काम भी करती है। सर मान लीजिए शरीर में किडनी ना हो तो क्या होगा?
अगर किडनी किडनी ना हो, उसका कोई विकल्प भी ना ढूंढा जाए तो आदमी जिंदा रह ही नहीं सकता।
यानी कि किडनी बहुत महत्वपूर्ण है, लेकिन हमने देखा है कि किडनी से जुड़ी हुई बहुत सारी समस्याएं होती हैं, तो थोड़ा सा हम समस्याओं पर बात करें तो किडनी से जुड़ी हुई कौन कौन सी बीमारियां या समस्या आम तर देखी जाती हैं?
जैसे कि ये बताया गया कि किडनी जो एक फिल्टर का काम करती है, शरीर के बहुत सारे रोगों के अंदर मान लीजिए कि कहीं इन्फेक्शन है तो वो भी इन्फेक्शन किडनी में जाएगा और किडनी को अफेक्ट कर सकता है। एक तो ये है। दूसरा, जो हमारे शरीर में मेटाबोलाइट्स कहते हैं या हम क्या कहेंगे उनको, केमिकल्स प्रोड्यूस होते हैं, उनको फिल्टर कर देना, तो इसी के हिसाब से बीमारियां बनती हैं उसके अंदर।
हम्म।
बच्चों के अंदर इन्फेक्शन होगा तो किडनी पे भी इन्फेक्शन आएगा, किडनी फेलियर की तरफ जा सकती है, और जब किडनी फेलियर में जाती है तो वो अपना काम जो खून फिल्टर करने का है वो नहीं कर पाती है।
हम्म।
तो हमारे शरीर के अंदर सोडियम, पोटाशियम और बहुत सारे केमिकल जो है फिल्टर ना होने की वजह से अधिक मात्रा में हो जाएंगे और वो हमारे बाकी शरीर के अंगों को काम नहीं करने देते हैं।
जी।
एक दूसरा, किडनी में अपने आप के अंदर ही स्टोन फॉर्मेशन, जैसे कि पत्थर उसमें बन जाते हैं, वो पत्थर कोई रुकावट कर सकते हैं और रुकावट करके भी वो गुर्दे को खराब कर देते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
ऐसा नहीं है कि हर एक पत्थर गुर्दे को खराब करता है, कुछ पत्थर ऐसे हैं जो कि छोड़े भी जा सकते हैं।
हम्म। जी।
जैसे गुर्दे के अगर बीच वाले हिस्से में कहीं पत्थर है और वो रुकावट नहीं कर रहा है तो ऐसे मरीज जल्दीबाजी ना करें, किसी यूरोलॉजिस्ट को दिखाएं और अगर रुकावट ना हो ऑपरेशन वगैरह से दूर रहें।
हम्म। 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 तो सर जैसे कि आपने कुछ समस्याएं बताई, जैसे गुर्दे का फेल हो जाना, सूजन भी गुर्दे में लोगों की देखी जाती है, वो शायद इसीलिए कि यूरिन अच्छे से फिल्टर नहीं हो पा रहा है या पास नहीं हो पा रहा है।
नहीं हो रहा, पास नहीं हो रहा है,
जी। लेकिन अगर हम सबसे ज़्यादा किडनी से जुड़ी हुई समस्याओं की या बीमारियों की बात करें तो इसमें सबसे ज़्यादा हमारे समुदाय में देखी जाती है, हर एक परिवार में से कि एक या दो सदस्य को पथरी की समस्या है ही। तो आखिर मतलब ऐसा क्यों है? क्योंकि आपको पता होगा कि ऐसे बहुत सारे मरीज आपके पास अल्ट्रासाउंड करने आते हैं जो कहते हैं कि मेरे दर्द हो रहा है, क्योंकि वो एक्सप्लेन नहीं कर पाते कि एक्चुअल में मुझे हो क्या रहा है ना।
एक्सप्लेन नहीं कर पाते हैं,
तो लेकिन जब जांच की जाती है तो यही निकलता है कि यार इसको तो पथरी है गुर्दे में।
पथरी है।
तो इसका कारण क्या है कि हमारे समुदाय में इतने ज्यादा मात्रा में पथरी जो है वो लोगों के शरीर में हो रही है, उनको इतना ज्यादा इससे परेशानी हो रही है।
ज़्यादातर ये देखा गया है कि हमारी दिनचर्या से इसका काफ़ी कुछ लेना देना है। पानी कम पीना, जबकि ये, ये जबकि हिदायत दी जाती है कि कम से कम तीन लीटर पानी ज़रूर पिएं।
हम्म।
खाद्य पदार्थों में कुछ ज़्यादा सेवन करना, जैसे पालक, दालें बहुत ज़्यादा सेवन करना, तो ये भी ऑक्सलेट्स बनाते हैं।
हम्म। हम्म।
तो इन इन सब चीज़ों में जो हम कर सकते हैं वो यही कर सकते हैं कि हम कम से कम तीन लीटर पानी लें और अगर ऐसी जगह पर हैं जहाँ बहुत ज़्यादा गर्मी है, पानी थोड़ा सा और बढ़ा से बढ़ा सकते हैं।
हम्म। हम्म।
नियम से जो है यूरिन करने जाएं, उसको भी रोक के ना रखें।
हम्म। हम्म।
तो ये थोड़ा सा एहतियात लेने से हमारे जो पथरी बनने की जो समस्या है वो कम हो सकती है।
जी, यानी कि खान पान ही मुख्य है।
खान पान और और पानी।
तो यानी कि एक तो खान पान, दूसरी हमारी दिनचर्या की हम अपनी हैबिट में शौच को रोक दे रहे हैं और हम पानी नहीं पी रहे हैं।
हैबिट, हाँ, पानी पानी नहीं पी रहे हैं, बहुत ज़्यादा गैप दे रहे हैं पानी पीने के अंदर कि जब ज़रूरत थी तब नहीं पिया, आठ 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 घंटे तक नहीं पी रहे हैं पानी।
हाँ।
ये जो है प्रक्रिया धीरे धीरे करके स्टोन फॉर्मेशन की तरफ, पत्थर बनाने की तरफ हमें ले जाती है।
तो सर जैसे पथरी तो ठीक हो गया, क्या हमारे जो किडनी है उसको जो हम कार्य करते हैं उससे भी कोई नुकसान होता है? मतलब कार्य बोझ, जैसे मैंने देखा है पहाड़ों में महिलाओं के ऊपर बहुत प्रेशर होता है।
नहीं, किसी तरह के काम करने से इसका को, कोई लेना देना नहीं है। बस ये है कि वो नियमित रूप से पानी लेते रहें और यूरिन के लिए जाते रहें।
जी। तो श्रोताओं, निवारण भी हम अब थोड़ा सा इसमें समझ गए हैं, लेकिन कई बार ये समस्या आती है, ये मेरे साथ भी आती है, मेरे समुदाय के उन लोगों के साथ भी आती होगी जो अभी हमको सुन रहे हैं। आखिर कितना पानी पिए हम एक दिन में? कोई कहता है आठ लीटर पियो, कोई कहता है आठ गिलास पियो, मतलब कितना पानी पिए?
मोटा मोटा हम ये कह सकते हैं कि तीन लीटर के पानी अवश्य पीना चाहिए और उसका सबसे अच्छा तरीका यही है कि आप अपनी तीन बोतल भर के रखिए, तो उसमें आपका नाप भी हो जाएगा कि ये तीन बोतल मेरी है और मैंने पानी पी भी लिया है।
हम्म। हम्म। जी।
तो तीन लीटर जो है कम से कम पानी जरूर लेना चाहिए। लेकिन ये बात उनके लिए लागू नहीं है जिनको कोई किसी तरह की किडनी की या हार्ट की बीमारी है।
हम्म। जी।
उनको अपना जो पानी का जो निर्णय है वो डॉक्टर से पूछ के ही करना चाहिए।
जी।
लेकिन नॉर्मल आदमी को तीन लीटर पानी लेना चाहिए।
जी। सर एक सवाल और बातों बातों में मेरे जहन में आ रहा है, पानी को लेकर ही है ये। जैसे अब मैंने देखा आजकल लड़कियां थोड़ा सा health कॉन्शियस हैं, तो वो लोग क्या कर रहे हैं, प्रातः काल और सायंकाल में, मतलब मॉर्निंग में और नाइट में गर्म पानी पीते हैं, वार्म वाटर। कई बार वो बहुत गर्म पानी भी पी रहे हैं, कभी कई बार गुनगुना पानी भी पी रहे हैं। लेकिन हमारे जो पेरेंट्स हैं या जो थोड़ा अनुभवी बुजुर्ग हैं वो कहते हैं कि ज्यादा गर्म पानी नहीं पीना चाहिए, इससे किडनी प्रभावित हो जाती है या शरीर के कोई दूसरे अंग जो है सिकुड़ जाते हैं। कितना सही है?
पानी का गर्म पानी पीने का या गुनगुने पानी पीने का और हमारे अंगों पे उसका कोई लेना देना नहीं है।
अच्छा।
इसका कोई साइंटिफिक अभी तो कोई एविडेंस नहीं है, कोई सबूत नहीं है कि ऐसा होता है।
हम्म। जी।
लेकिन फिर पानी कैसा पिए?
हम्म।
मौसम के अनुसार अगर आपको लगता है कि थोड़ा गुनगुना पानी लेना आपको अच्छा लग रहा है अपने कंफर्टेबल लेवल के हिसाब से, तो थोड़ा सा वैसा थोड़ा गुनगुना ले लें।
हम्म।
लेकिन गुनगुना पानी या बहुत गर्म पानी का ऐसा कहीं भी कोई प्रमाण नहीं है कि इसका आपके कोई गुर्दे पे असर होता है या आपके कोई शरीर पे असर होता है।
हम्म। बिल्कुल। तो सर जैसे पथरी को लेके हमारी चर्चा चली थी, तो मैंने अक्सर देखा है लोगों को, उन्हें जब पता चलता है ना कि हमें पथरी है या गुर्दे से जुड़ी हुई कोई दिक्कत है, वो तुरंत ऑपरेशन करा लेते हैं। ये कितना सही है? मतलब हमें कब कौन सी स्थिति में अपने गुर्दे का ऑपरेशन करवाना चाहिए?
ज़्यादातर मरीज हॉस्पिटल में क्यों आता है?
हम्म।
उसको दर्द उठता है किडनी वाले एरिया के अंदर, तो वो हॉस्पिटल आता है, अपना अल्ट्रासाउंड कराता है और उससे ये पता लगता है कि उसकी पथरी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर अल्ट्रासाउंड में ये कहीं पर आता है कि पथरी रुकावट कर रही है तो उसके ऑपरेशन के लिए जाना चाहिए, और अगर पथरी रुकावट नहीं कर रही है तो ऐसे में इंतज़ार करना चाहिए।
हम्म। हम्म।
पथरी हमारी गुर्दे में हो सकती है, गुर्दे का अगला हिस्सा जो यूरेटर होता है वहाँ पे हो सकती है, उससे अगला हिस्सा जो हमारी पेशाब की थैली होती है urinary ब्लैडर, यहाँ पे हो सकती है।
हम्म। हम्म।
तो इसमें हमेशा चिकित्सक की सलाह जरूर लें, लेकिन जैसे किडनी के अंदर कोई छोटी पथरी पड़ी है और वो रुकावट नहीं कर रही है तो उसमें किसी भी इलाज की या ऑपरेशन की ज़रूरत नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन जो लेकिन गुर्दे के आगे का जो पाइप यूरेटर है उसमें एक छोटा सा स्टोन, चाहे वो पाँच एम एम का हो, वो रुकावट ज़रूर पैदा करेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
ऐसे में अगर रुकावट पैदा हो रही है तो उसके ऑपरेशन को उसमें तुरंत ऑपरेशन करा जाता है।
जी।
ऑपरेशन से कहने का मतलब है मेरा कि काट पीट कोई नहीं, आजकल बिगर काटे पीटे पेशाब के रास्ते से जाके भी उस पत्थर को निकाला जा सकता है।
हम्म। जी जी। तो यानी कि निवारण के लिए बहुत सारे तरीके हैं, तो हम तरीकों पे ही आते हैं अब विकल्प जो है हमारे, जैसे मैंने देखा है कि दूरबीन का भी विकल्प है, आज चीर फाड़ वाला भी विकल्प है, और दवाई का तो हम समझ गए कि जब जब तक गंभीर समस्या नहीं है पथरी की तब तक आप दवाई ही लो।
तरीकों पे आ जाए।
अगर गंभीर से ज्यादा हो जाता है, यानी कि आपको बर्दाश्त नहीं हो रहा है और डॉक्टर कह रहे हैं कि ना जी अब ऑपरेशन ही करवाना पड़ेगा, तो यहाँ पर कौन सा विकल्प लूँ मैं? क्या मैं दूरबीन वाला विकल्प लूँ या मैं चीर फाड़ वाला लूँ?
जैसे मैंने बताया, गुर्दे के बाद का जो हिस्सा है वो यूरेटर है। यूरेटर के सारे स्टोन्स लगभग और पेशाब की थैली के सारे स्टोन्स लगभग दूरबीन के, के से निकाले जा सकते हैं।
हम्म।
जो दूरबीन मतलब पेशाब के रास्ते से जाती है, चाहे वो महिला हो या पुरुष हो, वहां से जाके उस पत्थर को, को खींच के निकाला जा सकता है।
जी। हम्म।
इसमें कोई चीरा फाड़ी नहीं होती है। लेकिन जो गुर्दे के पत्थर है, गुर्दे के पत्थर अगर किसी तरह से नुकसान कर रहे हैं, जिसका फैसला यूरोलॉजिस्ट करेंगे, उनके लिए हमेशा ही ऑपरेशन की जरूरत पड़ती है, चाहे वो लेजर हो या काट के ऑपरेशन करा जाए।
हम्म। हम्म। हम्म।
हमारा जो है किडनी के ऑपरेशन करने ही पड़ते हैं और बाकी को हम जो दूरबीन से कर सकते हैं।
हम्म। जी अच्छा, किडनी का चीर फाड़ वाला ही होगा।
हाँ, चीर फाड़ भी होता है, लेजर भी है उसके अंदर, वो डिसाइड करेंगे कि स्टोन कितना बड़ा है, कैसे निकालना है, क्या क्या सुविधाएं हैं, क्योंकि हर जगह की अपनी अपनी सुविधाएं होती हैं।
जी जी जी। वो डॉक्टर डिसाइड करेंगे। हाँ। जी।
पहाड़ों की अलग सुविधाएं होंगी, दिल्ली की अलग सुविधाएं होंगी, तो उस हिसाब से वो फैसला करेंगे। लेकिन जो गुर्दे के बाद के जो पत्थर हैं यूरेटर वाले और उसके आगे, वो सारे के सारे दूरबीन से निकाले जा सकते हैं।
जी। तो यानी कि श्रोता, हमने समस्या जान ली गुर्दे से संबंधित, हमने उसका कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत उपाय भी समझ लिया। अब हम अगर सर हम ये चाहते हैं कि हमें कभी पथरी ही ना हो, क्या मेरा मतलब रूटीन रहना चाहिए जो मेरे को इस समस्या में कभी डाले ही ना।
सिर्फ यही नहीं, बाकी सारी समस्याओं का भी यही इलाज है। स्वस्थ रहना, एक्सरसाइज करना, तीन लीटर कम से कम पानी पीना, धूम्रपान ना करना और हमारा जो है शुगर के मरीज खास तौर से ध्यान रखें कि वो अपना शुगर को ठीक रखें, क्योंकि शुगर ही एक ऐसी चीज और ब्लड प्रेशर, ये चीजें जो है हमारी किडनी को खराब करती हैं।
हम्म। हम्म।
शुगर किडनी खराब करती है, ब्लड प्रेशर हमारे किडनी को खराब करती है। इनमें पथरी नहीं होती है लेकिन वो गुर्दे की बनावट को ही खराब कर देती हैं, जो कि बाद में इतनी खराब हो सकती हैं कि मरीज की जान पे बात आ सकती है अगर उसको डायलिसिस के लिए ना लिया जाए तो।
जी। सर, आज के दिन आपने हमसे बातचीत करी, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you, thank you very much.